ठीक है, तो stream कंसेप्ट को इम्प्लीमेंट करके जावा के अंदर, ये चीज़ मैं अब हटा देता हूँ, आप लोगों को मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा सारा चीज़। तो जावा के अंदर इसी stream को ही देख के stream क्लासेस बनाई गई हैं और stream कुछ इस तरह से कैटेगराइज्ड है, जैसे ये है मान लो इनपुट डिवाइस और ये है मान लो आउटपुट डिवाइस। ठीक है, तो ये है इनपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस, ठीक है, इनपुट डिवाइस समझ ही सकते हो क्या क्या हो सकता है। और ये है मान लीजिए आउटपुट डिवाइस। ठीक है, अब मुझे इस इनपुट डिवाइस से डेटा रीड करनी है, तो यहाँ पे जावा में जो कंसेप्ट आ जाता है वो आ जाता है InputStream. यानी कि एक जावा का प्रोग्राम डायरेक्टली किसी भी इनपुट डिवाइस से कनेक्ट नहीं होता है, बीच में stream का सहारा लेता है। तो यहाँ पे हो गया InputStream. ठीक है, और यहाँ से हम करना क्या चाहते हैं, डेटा को रीड, ये याद रहे। तो अगर यहाँ से हम डेटा को रीड करना चाहते हैं, इनपुट डिवाइस से रीड करना चाहते हैं, है ना, तो हम InputStream के माध्यम से, ठीक है, और ये अपने जावा के प्रोग्राम को उसे दे देते हैं। मान लीजिए ये जावा का प्रोग्राम है, ठीक है, ये जावा का प्रोग्राम, java programs, ठीक है। तो ये जो डेटा है ये रीड होके आपके जावा के प्रोग्राम के पास पहुंच जाएगा, राइट। अच्छा, अब इसी जावा के प्रोग्राम के इस डेटा को मुझे किसी आउटपुट डिवाइस पे लेके जाना है, तो बीच में क्या यूज़ होगा, OutputStream. ठीक है, तो ये कहानी है मतलब। और ये चीज़ मतलब सबसे पहले सी प्लस प्लस में इम्प्लीमेंट करा गया और वहाँ पे भी ये चीज़ होता था, OutputStream. और OutputStream के माध्यम से ये किसी आउटपुट डिवाइस पे ले जाके हम डेटा को क्या करा देते हैं, राइट करा देते हैं। तो यहाँ पे हम राइट करा देते हैं डेटा को। ये तो ये कहानी है हमारे stream की। तो this is nothing but a stream. तो InputStream is use to read the data and OutputStream is the use to write the data.
ठीक है, मतलब कोई भी जावा का प्रोग्राम किसी भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस से डायरेक्टली कनेक्ट नहीं है, है ना। कोई भी जावा का प्रोग्राम किसी इनपुट डिवाइसेस से डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है। ये यहाँ पे, यहाँ से डेटा हम रीड करके यहाँ ला रहे हैं ना, तो इसीलिए ये एरो ऐसे बना दो, ये ऐसे होगा, है ना, क्योंकि यहाँ से डेटा रीड हो रही है इनपुट डिवाइस से। ठीक। और एक्चुअली मैं आपको बताऊं तो हमारे यहाँ जावा के अंदर इनपुट और आउटपुट दोनों फंक्शनलिटी को इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे पास InputStream और OutputStream नाम की बनी बनाई क्लासेस है। कोडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बात करोगे तो ये दोनों हमारे क्लासेस हैं जो java.io package के अंदर पाई जाती हैं। तो java.io package खोलो और उसमें ये क्लासेस मिल जाएंगे, उनका डॉक निकालो, उनको पढ़ सकते हो आप। इसी नाम से ही नहीं, ये तो रूट क्लासेस हैं, they are the abstract classes. इनको एक्सटेंड करने वाली बहुत सारी क्लासेस हैं जो ये IO operation करेंगे। ठीक है, तो मतलब कहने का ये है सिंपल, अगर आपके पास file हो, मॉनिटर हो, प्रिंटर हो, प्लॉटर हो, स्पीकर हो, रीड राइट ऑपरेशन करना हो, आपको चिंता नहीं करना है, आपको स्ट्रीम क्लासेस खोजने हैं, स्ट्रीम क्लासेस खोजने हैं और उनको यूज कर लेने हैं, क्योंकि सारी चीज़ें बनी बनाई है। अब ये जो स्ट्रीम क्लासेस है जो कि java.io package में पाई जाती है, ये दो पार्ट में कैटेगराइज्ड है। ठीक है ना, स्ट्रीम क्लासेस दो पार्ट में कैटेगराइज्ड है, स्ट्रीम क्लासेस दो पार्ट में कैटेगराइज्ड है। एक होता है हमारा बाइट स्ट्रीम और एक होता है हमारा कैरेक्टर स्ट्रीम। तो दो पार्ट में ये क्लासेस कैटेगराइज हैं, एक बाइट स्ट्रीम और एक कैरेक्टर स्ट्रीम। ये आपका हो गया बाइट स्ट्रीम, ठीक है, और दूसरा हो जाता है हमारा कैरेक्टर स्ट्रीम। अगर मैं बात करूं बाइट स्ट्रीम और कैरेक्टर स्ट्रीम, तो ये दोनों को दोनों क्लासेस हैं जो कि java.io package में पाई जाती हैं। तो आपको java.io package में ये इन नाम की क्लासेस मिलेंगी। किन किन नाम से? एक बाइट स्ट्रीम नाम की और एक आपके कैरेक्टर स्ट्रीम नाम की। ठीक है, बाइट स्ट्रीम नाम की भी क्लास मिलेगी, कैरेक्टर स्ट्रीम नाम की भी क्लास मिलेगी। लेकिन
सर आईओ के अंदर बाइट स्ट्रीम बोल के तो क्लास नहीं मिल रहा है।
अच्छा नहीं मिल रहा है, वेरी सॉरी। <laughs> अच्छा अच्छा हुआ आपने याद मुझे दिला दिया। तो बाइट स्ट्रीम नाम की कोई क्लास नहीं होती। <laughs> बाइट स्ट्रीम नाम की कोई क्लास नहीं होती है शायद।
ओह, अच्छा।
हाँ, बाइट स्ट्रीम नाम की कोई क्लास नहीं होती है, ना ही कैरेक्टर स्ट्रीम नाम की कोई क्लास होती है। तो फिर ये मैं क्यों बता रहा हूँ, है ना? ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि स्ट्रीम क्लासेस मेनली दो पार्ट में कैटेगराइज्ड हैं, ठीक है। तो स्ट्रीम क्लासेस मेनली दो पार्ट में कैटेगराइज्ड है, एक बाइट स्ट्रीम, एक कैरेक्टर स्ट्रीम। अच्छा, इनके अंदर, इनके अंदर जो फर्दर क्लासेस होती हैं उनमें दो टाइप होता है, इसके अंदर भी और इसके अंदर भी, ठीक है। अब ये क्या कैटेगरी है मैं आपको बताता हूँ। इसके अंदर दो क्लासेस हैं फर्दर, बाइट में भी कैरेक्टर में भी, दोनों जगह दो दो क्लासेस हैं फर्दर, ठीक है। तो एक जो क्लास है उस क्लास का नाम है InputStream, ठीक है ना। तो InputStream नाम की क्लास आपको ज़रूर मिल जाएगी और ये रूट क्लास है और ये एब्स्ट्रैक्ट क्लास है, ठीक है।
हाँ सर।
और इधर InputStream OutputStream, ठीक है, OutputStream S T R E A M, और इधर जो क्लास मिलेगी इधर मिलेगी रीडर और राइटर, ये दोनों क्लासेस होंगे, W R I T E R. तो ये सब java.io package के अंदर हैं। तो आप ये चेक कर सकते हो कि आपको रीडर भी मिल जाएगा, राइटर भी मिल जाएगा, InputStream और OutputStream भी मिल जाएगा, java.io, ठीक है। है रीडर और राइटर,
हाँ सर। हाँ।
ठीक है। तो यहाँ पे भी ये java.io package में है, ठीक है, ये भी java.io package में है, ठीक है, और अगला ये भी java.io package के अंदर है, ठीक है। तो ये चार कैटेगरी है टोटल। तो पहला क्वेश्चन आता है कि सर ये बाइट स्ट्रीम और कैरेक्टर स्ट्रीम में क्या डिफरेंस होता है। देखिए, स्ट्रीम नाम की कोई क्लास नहीं है, बाइट स्ट्रीम नाम की कोई क्लास नहीं है, कैरेक्टर स्ट्रीम नाम की क्लास नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे पास स्ट्रीम क्लासेस दो पार्ट में कैटेगराइज है, InputStream, sorry byte stream, character stream.
देखिए, हम जावा में दो तरह की एप्लीकेशन पे काम करते हैं, एक ऐसी एप्लीकेशन जो कि लोकल लेवल पे चलती है और एक ऐसी एप्लीकेशन जो इंटरनेशनल लेवल पे चलती है। सिंपल वर्ड में बोलो तो डेस्कटॉप एप्लीकेशन और वेब एप्लीकेशन, ठीक है ना। तो अगर सपोज करो आपने कोई डेस्कटॉप एप्लीकेशन बना रखा है, तो डेस्कटॉप एप्लीकेशन जो होती है वो बाइट स्ट्रीम को सपोर्ट करती है। तो आप ऐसा बोल सकते हो कि जो बाइट स्ट्रीम होती है ये basically A S C double I sky code system को फॉलो करती है और ये डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनाने में हमें हेल्प करती है। और ये इसका मतलब यूज़ जनरली डेस्कटॉप एप्लीकेशन में करा जाता है, ऐसे बोल सकते हो आप। अब आप समझ लो स्काई कोड सिस्टम है तो मतलब इंग्लिश का सपोर्ट होगा, और इसमें अगर एक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करना होगा तो कितनी मेमोरी की जरूरत पड़ेगी, दैट इज वन बाइट। तो वन बाइट मतलब एट बिट। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो हमारा बाइट स्ट्रीम होता है वो एट बिट के फॉर्म में डेटा को रीड और राइट करता है, एट बिट के फॉर्म में डेटा रीड राइट करता है। वहीं पे यूनिकोड सॉरी कैरेक्टर स्ट्रीम जो होती है वो यूनिकोड को फॉलो करती है। यूनिकोड में कैरेक्टर की साइज दो बाइट होती है कैरेक्टर को स्टोर करने के लिए, यानी कि सिक्सटीन बिट होता है। तो ये सिक्सटीन बिट के फॉर्म में डेटा रीड और राइट करती है। इसका यूज चाहे आप डेस्कटॉप एप्लीकेशन में भी कर लो एंड वेब में भी कर लो, दोनों में भी कर लो, एंड वेब दोनों में कर लो। मतलब इन शॉर्ट ऐसे समझ लो कि जब आपको यूनिकोड का सपोर्ट चाहिए, अब क्वेश्चन है यूनिकोड का सपोर्ट कब चाहिए, जब आपके पास प्रोजेक्ट के अंदर ऐसे करेक्टर्स हों जो इंग्लिश को छोड़ के हों, इंग्लिश में नहीं मतलब और भी लैंग्वेजेस में हो, हिंदी में हो, इंग्लिश में हो, उर्दू में हो, तमिल में हो, मतलब स्काई कोड सिस्टम से हटके यूनिकोड हो, सिंपल सा मतलब। तो होता है ऐसे सिचुएशंस आते हैं। हमारे पास कोई वेबसाइट है, उसको मुझे हिंदी, उर्दू, तमिल, इंग्लिश सब में चलानी है, तो इसके लिए जावा में एक टॉपिक होता है इंटरनेशनलाइजेशन, जो मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो इंटरनेशनलाइजेशन जो टॉपिक है वहां पे इसका कंसेप्ट यूज होता है, ठीक है, <clears throat> कोई बात नहीं। तो, तो जो हमारा बाइट स्ट्रीम होता है ना, वो स्काई कोड सिस्टम को फॉलो करता है, वो एट बिट के फॉर्म में डेटा रीड राइट करता है। वहीं जो यूनिकोड होता है वो सिक्सटीन बिट के फॉर्म में डेटा को रीड और राइट करता है, ठीक है। तो मतलब अगर तुम InputStream क्लास की का ऑब्जेक्ट बनाओगे, खैर InputStream क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बन सकता क्योंकि ये एब्स्ट्रैक्ट क्लास है, इस एब्स्ट्रैक्ट क्लास की बहुत सारी इम्प्लीमेंटिंग क्लासेस होंगी जो कि अलग-अलग पर्पस के लिए होंगी, जैसे file हैंडलिंग के लिए file InputStream होगा, है ना, ठीक है, file InputStream होगा, फिर बाइट array InputStream होगा, byte A double R A Y array InputStream होगा, InputStream byte array InputStream, ठीक है। आ, और क्या होगा, file InputStream, byte array InputStream, data InputStream, ठीक है, buffered InputStream, buffered InputStream, ठीक है, फिर file बफर्ड, और क्या है, इनपुट, ठीक है, ऑब्जेक्ट InputStream, ठीक है, InputStream, ठीक है, पाइप्ड, पाइप्ड InputStream, ठीक है, और कौन सा, बहुत सारे हैं, है ना, एटसेट्रा। पढ़ेंगे तो पता चलता जाएगा और जो ज़रूरत होगी वो पढ़ाएंगे, कोई ज़रूरी नहीं है सब पढ़ेंगे। अच्छा, और इधर जो है हमारे पास OutputStream से मतलब बहुत सारी क्लासेस होंगी। OutputStream में बहुत सारे ऐसे ही क्लासेस होंगी। बस यहाँ पे वर्ड जहाँ इनपुट लगा है वहाँ पे आउट जोड़ दो, आउटपुट ये जोड़ दो, file output, byte array output, sorry output को मैंने यहाँ से कॉपी किया था, ठीक है, डेटा आउटपुट, बफर्ड आउटपुट, ठीक है, ऑब्जेक्ट आउटपुट और पाइप्ड आउटपुट, ठीक है। चलिए, अच्छा ये तो हो गई हमारे मतलब बाइट स्ट्रीम को सपोर्ट करने वाली, इंप्लीमेंट करने वाली क्लासेस। इसी तरह से रीडर के अंदर भी <laughs> क्लासेस हैं। रीडर के अंदर कौन कौन सी क्लासेस हैं? file रीडर, समझ रहे हो, नाम, नाम बड़ा आसान है। रीडर के अंदर रीडर जोड़ते जाओ, इस InputStream के अंदर InputStream जोड़ते जाओ और OutputStream के जगह पे OutputStream जोड़ते चले जाओ, ठीक है। Data output stream, data output stream की जगह पे डेटा रीडर और डेटा राइटर, समझ रहे हो, reader R E A D E R, buffered output stream ना लेके buffered reader, object output stream ना लेके ओनली ऑब्जेक्ट रीडर, ठीक है, और पाइप्ड OutputStream लेके पाइप्ड रीडर, ठीक है, एटसेट्रा एटसेट्रा ई टी सी, ठीक है। और यहाँ पे क्या जोड़ लोगे, रीडर के जगह पे बस writer, W R I T E R, file reader file writer, buffered reader buffer writer, byte array reader, ये बाइट रीडर नहीं होगा, बाइट एरे रीडर होगा, A double R A A Y, byte array, ठीक है, डेटा रीडर डेटा राइटर, ठीक है, buffered reader buffered writer. Spelling थोड़ी गलत होगी कहीं तो वो आप मान के चलना कि मैंने, आप जानते हो मैं कितना ज़्यादा इंग्लिश जानता हूँ, थोड़ा सा कमज़ोर है हमारा अंग्रेजी में, हाथ तंग है। तो भैया इस तरह से <clears throat> इस तरह से आप देख रहे हो, मतलब file input stream, input stream के अंदर InputStream, InputStream वाली क्लासेस, output stream के अंदर output stream, रीडर के अंदर रीडर वाली क्लासेस, राइटर के अंदर राइटर। तो चेंजेस क्या है पता है, बफर का चेंज है। अब जैसे सपोज करो कि आप फाइल से डेटा रीड राइट करना है, तो आपके पास चार तरीके हैं, file input stream है, output stream है और रीडर और राइटर है। तो सपोज करो आप फाइल रीडर से, file input stream से डेटा रीड कर रहे हो, है ना, file हैंडलिंग कर रहे हो, ठीक है, तो वो एट बिट का बफर बनाएगा, मतलब इसका जो एक ऑब्जेक्ट होगा एट बिट का बफर बनाएगा मेमोरी में, ठीक है। इसीलिए मैंने बोला stream is a object, stream is a buffer, stream is a buffer, ठीक है, क्योंकि इस क्लास का एक ऑब्जेक्ट बफर ही तो बनाएगा, बट वो एट बिट के फॉर्म में डेटा रीड राइट करेगा, ओनली स्काई कोड को फॉलो करेगा। लेकिन अगर मैं वहीं उसी के जगह पे रीडर यूज कर लूं तो सिक्सटीन बिट के फॉर्म में डेटा रीड राइट करेगा, क्योंकि यूनिकोड को फॉलो करता है, दिस कैरेक्टर स्ट्रीम। यही डिफरेंस है। अब आगे इसी तरह से बाकी सबके लिए यही सेम कहानी है, तो बाकी को मुझे समझाने की जरूरत नहीं है। This is the difference between byte stream and character stream. तो बाइट स्ट्रीम जो होता है एट बिट के फॉर्म में डेटा रीड राइट करता है, कैरेक्टर स्ट्रीम सिक्सटीन बिट के फॉर्म में। कैरेक्टर स्ट्रीम यूनिकोड को और बाइट स्ट्रीम स्काई कोड को फॉलो करता है। ये डेस्कटॉप एप्लीकेशन और डेस्कटॉप और वेब एप्लीकेशन दोनों के लिए यूज होता है कैरेक्टर स्ट्रीम। बाकी ये input stream, output stream, reader, writer, ये चारों एब्स्ट्रैक्ट क्लासेस हैं। आपको मैं डॉक्यूमेंटेशन दिखा देता हूँ अगर आपको देखना है तो। डॉक्यूमेंटेशन देखना है तो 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 doc S R C Java, Java के अंदर आईओ, आईओ के अंदर देखो स्ट्रीम नाम की क्लास खोजो, नहीं मिलेगी। बाइट स्ट्रीम नहीं मिलेगी, है ना, कैरेक्टर स्ट्रीम नहीं मिलेगी, है ही नहीं। तो InputStream है, OutputStream है, रीडर है, रीडर भी मिलेगा, रीडर रीडर दिख जा भाई, ये रीडर, राइटर है, ठीक है। अगर मैं इसका आपके लिए Java doc star dot Java and index dot H T M L open करके दिखाऊं तो आपको यहाँ दिखेगा, ये बताएगा कि जो InputStream है it is a it is a root class, this is abstract and root class. देखिए super class, this is abstract class is super class of all classes representing an input stream of byte. कह रहा है कि application that need to define a subclass of input stream must always providing a method that returns a next byte of input. मतलब इसके पास कुछ मेथड्स हैं, ठीक है, जैसे अवेलेबल, जैसे क्लोन, क्लोज, सॉरी मार्क, जो भी है, मेन मेथड यही है, रीड, जो रीड करता है, और ये एब्स्ट्रैक्ट है। तो कहने का मतलब यह है कि कोई भी बंदा, यानी कि ये जितने आप InputStream क्लासेस देख रहे हो, ये जो बनाए गए हैं, ये इसी InputStream से एक्सटेंड करके बनाए गए हैं। InputStream की child classes, file input, character input, तो file input stream ने उसी रीड मेथड को ओवरराइड करके उसके अंदर कुछ और लॉजिक लिख दिया है। बाइट स्ट्रीम ने उसी रीड मेथड को ओवरराइड करके कुछ और लॉजिक लिख दिया है। कैरेक्टर ने, सॉरी ये क्या नाम है, ऑब्जेक्ट वालों ने कुछ और लॉजिक लिख दिया है। तो कहने का मतलब है मेथड एक ही है, जो एक ही एब्स्ट्रैक्ट क्लास से डराइव्ड है, एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड को सारी स्ट्रीम क्लास वालों ने अपने हिसाब से बनाया है। अब मुझे एक बात बताओ परवेज, आप पूछते थे ना ये सब क्यों पढ़ाया जाता है, एब्स्ट्रैक्ट क्लास, इंटरफेस और फलाना डिमा का, ये इसी दिन के लिए पढ़ाया जाता है कि भाई अगर एब्स्ट्रैक्ट क्लास का कंसेप्ट नहीं जानते तो आपको कैसे पता चलता है कि एब्स्ट्रैक्ट क्लास क्या होती है, एब्स्ट्रैक्ट मेथड क्या होता है। इसलिए ऊप्स पढ़ाया जाता है और इसीलिए उसे बोला जाता है कि वो आपके लिए टेबल है और यहाँ पे उस चीज़ों को आप यूज कर रहे हो। और ये हम नहीं बनाना है, जावा ने बनाया हुआ है, क्योंकि जावा पढ़ने के लिए हमें ऊप्स पढ़ना था। अगर हमें एब्स्ट्रैक्ट क्लास का फंडा पता है तो हमें ये समझ में आना चाहिए।